हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का UP ITI INSTRUCTOR के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। आज के इस सेशन में हम भारत की पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में डिस्कशन करेंगे और जानेंगे कि पंचवर्षीय योजनाएँ आखिरकार क्यों लागू की गईं और इनका जो टेन्योर था वो कब से कब तक था। ये पंचवर्षीय योजनाएँ आपके UP ITI INSTRUCTOR के सिलेबस में दी गई हैं, इसीलिए सिलेबस को देखते हुए ही अब हम टॉपिक वाइज चीज़ें कंप्लीट करेंगे जो आपके आने वाले एग्ज़ाम उत्तर प्रदेश अनुदेशक भर्ती परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होंगी। तो जो भी कैंडिडेट्स चैनल पर नए हैं, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जो वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक टाइमली पहुंच सके। और अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है तो सेशन को लाइक भी करें और अपने कलीग्स तक शेयर भी करें। मैं बताना चाहूँगा जो भी कैंडिडेट्स चैनल पर नए हैं, मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारे टॉपिक्स आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग कवर अप करा रखे हैं। जिन कैंडिडेट्स ने वो वीडियोस नहीं देखी हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं भारत की पंचवर्षीय योजनाएं। देखिए, भारत की जो पंचवर्षीय योजनाएं हैं उन्हें केंद्र सरकार द्वारा पाँच वर्षों के लिए राष्ट्र के आर्थिक एवं सामाजिक विकास की ओर ये योजनाएं बनाई गई थीं, ताकि राष्ट्र है, जो भी हमारा राष्ट्र है, वो आर्थिक और सामाजिक विकास कर सके। इन पंचवर्षीय योजनाओं को 1950 से 2014 तक योजना आयोग द्वारा बनाया जाता रहा है। वर्ष 2014 से पंचवर्षीय योजनाओं तथा योजना आयोग की जगह नीति आयोग ने अपना ली है। योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 में हुआ था। भारत का प्रधानमंत्री ही योजना आयोग का अध्यक्ष होता था। संविधान के संविधान में इसके लिए कोई भी प्रावधान जो है वो नहीं दिया गया था। एनडीसी यानी कि राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन जो है वो 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया था। एनडीसी को सुपर कैबिनेट भी कहा जाता था। देखिए, आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इनमें से किसे सुपर कैबिनेट कहा जाता था? तो ऑप्शन दिए गए होंगे एनडीसी, एलडीसी, नीति आयोग या यूडीसी एक्सेट्रा कुछ भी, तो आपको एनडीसी पर क्लिक करना है। एनडीसी का उद्देश्य अगर हम बात करें तो आयोग द्वारा बनाई गई सभी पंचवर्षीय योजनाओं को ठीक से सुचारू रूप से वो चल रही हैं, उन्हें क्रियान्वित करना, ये इसका उद्देश्य था। पंचवर्षीय योजना अंतिम रूप से इसी के द्वारा स्वीकृत की जाती थी, यानी कि जो भी पंचवर्षीय योजनाएं बनाई जाती थी उनमें क्या करेक्शन होना है, क्या कुछ और इम्प्लीमेंटेशन होना है, ये सभी पूर्ण रूप से होने के बाद ही एनडीसी उन्हें स्वीकार करती थी। अब हम बात करते हैं प्रथम पंचवर्षीय योजना की। तो देखिए, एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से 31 मार्च 1956 तक प्रथम पंचवर्षीय योजना लागू रही। योजना आयोग के अध्यक्ष उस समय जवाहरलाल नेहरू थे। ये पंचवर्षीय योजना हेरोड डोमर मॉडल पर आधारित थी। अगर हम बात करें इसकी प्राथमिकता की तो कृषि का विकास इसकी प्राथमिकता थी। वहीं विकास दर की हम बात करें तो देखिए, विकास दर जो है इसमें हमने प्राप्ति की थी 3.6 परसेंट की। अगर प्रथम पंचवर्षीय योजना के प्रमुख कार्यों की हम बात करें तो इसमें भाखड़ा नांगल बांध, हीराकुंड बांध, दामोदर घाटी जैसी बहुउद्देशीय परियोजनाएं चालू की गई थीं। कृषि विकास इसकी प्रथम प्राथमिकता थी जिसे हमने प्राप्त कर लिया गया था, यानी कि प्रथम पंचवर्षीय योजना काफ़ी सफल रही थी। नेक्स्ट है द्वितीय पंचवर्षीय योजना। देखिए, इसका कार्यकाल 1 अप्रैल 1956 से 31 मार्च 1961 तक चला। देखिए, आप देख रहे होंगे कि जो कार्यकाल है वो अप्रैल 1 से स्टार्ट होते हैं और 31 मार्च पे ख़त्म होते हैं। तो एक्चुअली में ये जो सेशन है वो ऐसे ही काउंट होता है अप्रैल से मार्च तक के बीच में। तो इसका जो कार्यकाल था 1 अप्रैल 1956 से 31 मार्च 1961 तक चला, क्योंकि ये पाँच साल की योजना है इसीलिए पाँच साल का आप इसमें डिफरेंस देख रहे होंगे। द्वितीय पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। योजना आयोग के अध्यक्ष इस समय भी जवाहरलाल नेहरू थे। इसमें अगर हम प्राथमिकताओं की बात करें द्वितीय पंचवर्षीय योजना में तो औद्योगिक विकास एवं उद्योग जगत पर ये जो पंचवर्षीय योजना थी वो केंद्रित थी। अगर हम इसकी विकास दर की बात करें तो इसमें जो विकास दर का लक्ष्य था वो 4.5 परसेंट और जो प्राप्ति लक्ष्य था वो 4.2 परसेंट। ये योजना भी लगभग पास ही समझिएगा क्योंकि 0.3 परसेंट का डिफरेंस ज़्यादा मायने नहीं रखता है। इसकी अगर हम प्रमुख कार्यों की बात करें तो देखिए, राउरकेला, भिलाई, दुर्गापुर, यहाँ पर जितने भी इस्पात संयंत्र हैं उनकी स्थापना की गई थी, जो बड़े-बड़े इस्पात संयंत्र हैं। भारत की सहायता क्लब की स्थापना भी इसी के अंतर्गत की गई थी। ये आपको याद रखना है कि भारत सहायता क्लब की स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की गई थी। नेक्स्ट है तृतीय पंचवर्षीय योजना। तृतीय पंचवर्षीय योजना की जो शुरुआत है वो 1 अप्रैल 1961 से 31 मार्च 1966 तक रही। इस समय योजना आयोग के जो अध्यक्ष थे वो जवाहरलाल नेहरू थे। अगर हम प्राथमिकताओं की बात करें तो आत्मनिर्भरता एवं कृषि व उद्योग, देखिए फर्स्ट पर हमने कृषि देखी, सेकंड पर उद्योग देखी। अब हम दोनों को थर्ड पंचवर्षीय योजना में कंबाइन कर देंगे तो आत्मनिर्भरता भी रहेगी और कृषि और उद्योगों पर बल दिया जाएगा। सबसे अधिक बल कृषि पर दिया गया। विकास दर की अगर हम बात करें तो इसमें लक्ष्य बनाया गया था 5.6 परसेंट का और हमने अचीव किया 2.8 परसेंट। तो ये योजना कारगर साबित नहीं हुई। आप देख रहे होंगे कि 1961 से 1966 तक ये योजना चली थी। अगर हम बात करें ये योजना कारगर साबित क्यों नहीं हुई, तो देखिए 1961 के बीच में भारत में ने तीन बड़ी समस्याओं का सामना किया था। भारत चीन युद्ध इसी समय हुआ, भारत पाकिस्तान युद्ध भी इसी समय हुआ और जो बची खुची रही कसर थी वो सूखे ने पूरी कर दी। तो इसीलिए ये जो तृतीय पंचवर्षीय योजना थी वो फेल मानी गई। देखिए आप देख पा रहे होंगे उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन का युद्ध हुआ था, 1965 में भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ था और 1966 में जो सूखा है उसने भी इस पंचवर्षीय योजना को काफ़ी प्रभावित किया। इसी पंचवर्षीय योजना के दौरान ही हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी। इस पंचवर्षीय योजना के समाप्त होने के बाद देखिए अब यहाँ प्रॉब्लम ये हो गई थी कि तृतीय पंचवर्षीय योजना में भारत चीन युद्ध हुआ था और भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ था। तो किसी भी युद्ध को लड़ने के लिए जो पैसा है वो काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट होता है। तो इतना ज़्यादा खर्चा होने के बाद पंचवर्षीय योजनाओं के मॉडल पे जो है उन्हें स्थगित किया गया कुछ समय के लिए और उनकी स्थान पर योजना अवकाश लाया गया। तो योजना अवकाश अगर हम प्रथम बात करें तो 1966 से उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच में लाया गया। तीन पंचवर्षीय योजनाओं के यानी तृतीय पंचवर्षीय योजना के विफल होने के कारण पंचवर्षीय योजनाओं को रोक दिया गया। इसी काल को प्रथम योजना अवकाश के नाम से भी जाना जाता है। अगले तीन वर्षों तक पंचवर्षीय योजनाएँ की जगह वार्षिक योजनाएँ चलाई गईं। तो यानी 1966 से उन्नीस सौ उनहत्तर तक जो है पंचवर्षीय योजनाओं की जगह वार्षिक योजनाएँ चलाई गई थीं। बात करते हैं चौथी पंचवर्षीय योजना की। तो देखिए जो फोर्थ पंचवर्षीय योजना थी वो 1 अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर से 31 मार्च 1974 के बीच तक रही। योजना आयोग की इस समय अध्यक्ष थी इंदिरा गांधी। प्राथमिकताओं की अगर हम बात करें तो देखिए चतुर्थ पंचवर्षीय योजना में स्थिरता के साथ साथ आत्मनिर्भरता पर भी बल दिया गया। कृषि तथा सिंचाई को भी काफ़ी महत्व प्रदान किया गया। इस योजना का प्रारूप योजना आयोग के उपाध्यक्ष डीपी गाडगिल ने तैयार किया था। तो ये आपको याद रखना है। इसकी अगर हम विकास दर की बात करें तो विकास दर का जो लक्ष्य था वो 5.7 परसेंट, लेकिन प्राप्ति हुई थी 3.4 परसेंट की। इसके प्रमुख कार्यों की हम बात करें तो इसी पंचवर्षीय योजना के दौरान 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया, आप याद रख सकते हैं। लास्ट चार पंच चौथी पंचवर्षीय योजना यानी चौथी का चार और चौदहवीं का चार, इन दोनों से आप इसे कोलैबोरेट कर सकते हैं। तो चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। इसरो की भी स्थापना इसका एक मुख्य कार्य था।
विकास दर की लक्ष्य प्राप्ति होने के बाद भी इस पंचवर्षीय योजना ने अब तक सर्वाधिक कृषि वृद्धि दर्ज की है। देखिए, इसमें विकास दर भले हमें प्राप्त ना हुई हो कि जो हमने डिसाइड की थी, जो हमने लक्ष्य बनाया था, उससे हम काफ़ी पीछे रहे, लेकिन इस पंचवर्षीय योजना ने अब तक की स्थिति में जितनी ही पंचवर्षीय योजनाएँ बनी हैं उनमें सबसे ज़्यादा अगर वृद्धि देखी गई है कृषि में तो वो इसी पंचवर्षीय योजना में देखी गई है। नेक्स्ट है पांचवी पंचवर्षीय योजना। एक अप्रैल 1974 से 31 मार्च 1978 तक पांचवी पंचवर्षीय योजना चली। सामाजिक विनिमय फॉरेस्ट्री पंचवीं पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान शुरू की गई। अगर हम प्राथमिकताओं की बात करें तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में ही गरीबी उन्मूलन तथा आत्मनिर्भरता पर बल दिया गया। गरीबी हटाओ का नारा भी इसी योजना में दिया गया। ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है कि पांचवी पंचवर्षीय योजना में जो है कौन सा नारा दिया गया या गरीबी हटाओ का नारा किस पंचवर्षीय योजना में दिया गया, तो आपसे कैसे भी करके वो क्वेश्चन पूछ सकता है। अगर हम विकास दर की बात करें तो इसमें जो हमने लक्ष्य बनाया था वो था 4.1 परसेंट का, और हमने जो लक्ष्य की प्राप्ति की थी पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान वो थी 4.5 परसेंट। ये योजना समय से पहले ही समाप्त हो गई थी। री इलेक्शन के कारण इंदिरा गांधी की सरकार चार वर्षों में ही गिर गई थी। बाद में जनता पार्टी की मोरारजी देसाई की सरकार आई। मेडल ने पिछड़े देशों के लिए एक प्लान दिया था जिसे रोलिंग प्लान के नाम से जाना जाता है। 1978 में जनता पार्टी ने प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई के नेतृत्व में इसे स्वीकार किया था। 1975 में टीपीपी यानी कि 20 पॉइंट प्रोग्राम गरीबी हटाओ अभियान लाया गया। ये पंचवर्षीय योजनाएँ केवल चार वर्ष तक ही रही। नेक्स्ट है योजना अवकाश द्वितीय। देखिए उन्नीस से लेकर 1980 तक यानी कि दो साल तक योजना अवकाश, जिसे हम वार्षिकी योजना भी कहते हैं, वो लागू रहा। मोरारजी देसाई के नेतृत्व वाली जनता पार्टी की सरकार ने वर्ष 1978 से पंचवर्षीय योजनाओं को पुनः बंद कर दिया तथा उनके स्थान पर वार्षिकी योजनाएँ बनाई गईं। इस काल को द्वितीय योजना अवकाश के नाम से भी जाना जाता है। तो आपको ये याद रखना है कि जो योजना अवकाश है सेकंड, वो कहाँ से कहाँ तक है। तो 1979 से 1980 तक जो सेकंड आपका योजना अवकाश है वो आपको ध्यान रखना है। देखिए आप फर्स्ट में जो योजना अवकाश है वहाँ आप देखिए अगर 12 को जोड़ेंगे, जैसे 1966 में आपका फर्स्ट योजना अवकाश था, तो यहाँ आप 12 ऐड करने के बाद ही आप जो सेकंड योजना अवकाश है उसकी डेट आप निकाल सकते हैं। तो देखिए 12 ऐड करने के बाद यहाँ उन्नीस सौ अठहत्तर अप्रॉक्स में जो आपका सेकंड योजना अवकाश की डेट है वो आएगी।
नेक्स्ट है छठी पंचवर्षीय योजना। तो 1 अप्रैल 1980 से 31 मार्च 1985 तक ये रही। अगर हम प्राथमिकताओं की बात करें तो गरीबी निवारण, आर्थिक विकास, आधुनिकीकरण एवं आत्मनिर्भरता इसके मुख्य उद्देश्य रहे। वहीं विकास दर की हम बात करें तो इसमें लक्ष्य बनाया गया था 5.2 परसेंट का और इसमें प्राप्ति हुई थी 5.7 परसेंट की। तो ये योजना भी काफ़ी ज़्यादा सफल रही। ग्रामीण बेरोजगारी, ग्रामीण निवारण से संबंधित कई योजनाएँ भी इसमें चलाई गईं। ग्रामीण विकास बैंक, नाबार्ड की स्थापना छठी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की गई। बात बात करते हैं सातवीं पंचवर्षीय योजना की। तो देखिए, एक अप्रैल 1985 से 31 मार्च 1990 तक सातवीं पंचवर्षीय योजना चली। अगर हम प्राथमिकताओं की बात करें तो रोजगार, शिक्षा और जन स्वास्थ्य पर इसमें बल दिया गया। भोजन, काम और उत्पादन का नारा इसी योजना के अंतर्गत दिया गया। ये आपको याद रखना है कि भोजन, काम और उत्पादन सातवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत इसमें जो नारा है वो दिया गया था। वहीं विकास दर की अगर हम बात करें तो इसमें जो लक्ष्य बनाया गया था वो फाइव परसेंट का था और जो लक्ष्य प्राप्ति थी वो सिक्स परसेंट की थी। गरीबी की माप सबसे पहले इसी योजना में लक्कड़वाल समिति द्वारा हुई थी। आपको याद रखना है कि लक्कड़वाल समिति द्वारा कौन सी योजना लाई गई थी, तो देखिए गरीबी की माप लक्कड़वाल समिति द्वारा लाई गई थी। जवाहर रोजगार योजना भी इसी पंचवर्षीय योजना। देखिए, सातवीं पंचवर्षीय योजना की समाप्ति के बाद एक बार फिर से योजना अवकाश देखने को मिलता है। ये थर्ड योजना अवकाश था जिसकी ड्यूरेशन 1990 से 1992 तक थी। आप देख पा रहे होंगे वर्ष 1990 से उन्नीस सौ बानवे तक भारत गहरे आर्थिक संकट से गुजर रहा था। इस समय अवधि के दौरान पंचवर्षीय योजनाओं को नहीं बनाया गया। इस समय काल को तृतीय योजना अवकाश के रूप में जाना जाता है। देखिए, जब भी योजना अवकाश चला तो कुछ इंटरनल रीजंस थे, कुछ एक्सटर्नल रीजंस भी थे। इन्हीं की चलते जो है योजना अवकाश को लागू किया गया, वरना पंचवर्षीय योजनाएँ फेल नहीं होती। रेयर केसेस में ही पंचवर्षीय योजनाएँ फेल हुई, जैसे कि भारत चीन युद्ध जब हुआ था उस ड्यूरेशन में भी वो थर्ड पंचवर्षीय योजना फेल हुई। उसी ड्यूरेशन में भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ और उसी टाइम पे जो है भारत में सूखा पड़ गया। तो इन्हीं रेयर सिचुएशन से बचने के लिए जब बजट कम रहा तब योजना अवकाश लाए गए। चूँकि योजना अवकाश वार्षिक योजनाएँ होती हैं, इसमें वार्षिक योजनाओं में एक सर्टेन लक्ष्य बनाया जाता है और उन्हें एक साल के अंतर्गत हमें पूरा करना होता है। तो इसके अंतर्गत जो भी बजट रहता है वो कम बजट में भी आप अच्छा प्रदर्शन कर पाएँ, इसके लिए योजना अवकाशों को लाया गया था।
नेक्स्ट है आठवीं पंचवर्षीय योजना। आठवीं पंचवर्षीय योजना का जो टेन्योर है वो एक अप्रैल उन्नीस सौ बानवे से इकतीस मार्च उन्नीस सौ संतानवे तक रहा। योजना आयोग के अध्यक्ष इस समय पीवी नरसिम्हा राव जी थे। जॉन डब्ल्यू मिलर मॉडल पर ये आठवीं पंचवर्षीय योजना आधारित थी। अगर हम प्राथमिकताओं की बात करें तो रोजगार में वृद्धि, आधुनिकीकरण एवं आत्मनिर्भरता इसकी प्राथमिकताएँ थी। वहीं विकास दर की हम बात करें तो इसमें जो विकास दर है वो लक्ष्य निर्धारित किया गया था 5.6 परसेंट का, जबकि हमने प्राप्त किया था 6.8 परसेंट का। तो ये सफलता के दृष्टिकोण से काफ़ी अच्छी योजना रही। वहीं प्रधानमंत्री रोजगार योजना की शुरुआत आठवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई। आठवीं पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत ही एलपीजी रिफॉर्म्स आए थे। नेक्स्ट है नौवीं पंचवर्षीय योजना। तो देखिए, नौवीं पंचवर्षीय योजना का जो कार्यकाल है वो है एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे से इकतीस मार्च 2002। अगर हम प्राथमिकताओं की बात करें तो मानव विकास के साथ न्यायपूर्ण वितरण एवं समानता पर इसमें बल दिया गया। वहीं विकास दर की अगर हम बात करें तो विकास दर का जो लक्ष्य था 6.5 परसेंट और हमने विकास दर का जो लक्ष्य है वो प्राप्त किया था 5.5 परसेंट। तो लगभग ये योजना भी सफल रही थी, लेकिन एक डिफरेंस जो है वन परसेंट का, जिसके कारण इसे असफल माना जाता है। ये योजना का असफल होने का कारण था अंतर्राष्ट्रीय मंदी। तो उस समय जो अंतर्राष्ट्रीय मंदी थी, इस योजना के सफल होने का एक, असफल होने का एक बड़ा कारण थी। नेक्स्ट है दसवीं पंचवर्षीय योजना। तो देखिए, एक अप्रैल 2002 से 31 मार्च 2007 तक दसवीं पंचवर्षीय योजना लागू रही। अगर हम प्राथमिकताओं की बात करें तो गरीबी को समाप्त करना एवं अगले दो वर्ष में प्रति व्यक्ति आय को दोगुना करना इसका लक्ष्य था। विकास दर की अगर हम बात करें तो हमने 8 परसेंट का इसमें लक्ष्य निर्धारित किया था और हमने 7.7 परसेंट का जो लक्ष्य था वो प्राप्त किया। तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, इसीलिए लगभग इस योजना को भी हम सफल योजना के अंतर्गत कंसीडर करेंगे। नेक्स्ट है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना। एक अप्रैल 2007 से 31 मार्च 2012 तक जो है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना लागू रही। प्राथमिकताओं की अगर हम बात करें तो तीव्रतम एवं समावेशी विकास इस पंचवर्षीय योजना का जो है प्राथमिक उद्देश्य था। अगर हम विकास दर की बात करें तो 9 परसेंट इसका लक्ष्य निर्धारित किया गया था, जबकि लक्ष्य की जो प्राप्ति थी वो 7.9 परसेंट ही रही। सबसे उच्चतम विकास दर इसी पंचवर्षीय योजना में हमने प्राप्त की थी। इसके प्रमुख कार्य थे आम आदमी बीमा योजना, राजीव आवासीय योजना, प्रधानमंत्री आदर्श ग्राम योजना इसी के अंतर्गत चलाई गई थी। वहीं बात करें बारहवीं पंचवर्षीय योजना एक अप्रैल 2012 से 31 मार्च 2017 तक चलनी थी।
लेकिन 2014 में योजना आयोग को बंद करके 2015 में नीति आयोग शुरू कर दिया गया। इसकी प्राथमिकताओं की अगर हम बात करें तो तीव्रतम एवं समावेशी विकास इसका प्राथमिक उद्देश्य था। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की जो टेन्योर है आप देख सकते हैं 1 अप्रैल 2012 से 31 मार्च 2017 तक। अब बारहवीं पंचवर्षीय योजना की जगह उसको ख़त्म कर दिया गया है पंचवर्षीय योजनाओं को। अब इन सभी पंचवर्षीय योजनाओं के स्थान पर योजना आयोग का गठन किया गया है, जो नीति आयोग के द्वारा चलाया जाता है। इसका अध्यक्ष जो है प्रधानमंत्री को बनाया जाता है। तो ये थी भारत की पंचवर्षीय योजनाएं जो आपके आने वाले एग्ज़ाम UPITIINSTRUCTOR से रिलेटेड हैं। आई होप सेशन आपको समझ में आया होगा और ये सेशन आपके एग्ज़ाम में ज़रूर एक दो क्वेश्चन आपको करेक्ट कराएगा, इसीलिए इस सेशन को प्लीज़ ध्यान से देखिए। और अगर आपको वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियोस को लाइक भी करें और वीडियोस को शेयर भी करें। चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सपोर्ट करते रहें। Thank you so much, good day.